आज अध्ययन कर रहे हैं कक्षा आठ के सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तक संसाधन और विकास से अध्याय तीन, खनिज और शक्ति संसाधन के अंतर्गत भाग आठ में चर्चा करेंगे जल विद्युत हाइड्रल पावर की। तो कॉपी पेंसिल लेकर हो जाइए तैयार। आपके दिमाग में एक बात आ रही है, क्या जल से विद्युत बनाई जा सकती है? बिल्कुल जल से विद्युत बनाई जा सकती है। जल के द्वारा जो योजनाएँ चलाई जा रही हैं वो सब क्या है? वो बहुउद्देश्य परियोजनाएँ उनको कहा जाता है, क्योंकि वह कई सारे उद्देश्यों को पूर्ण करती हैं। सिंचाई का कार्य है, पीने के रूप में काम में लिया जा रहा है, औद्योगिक क्षेत्रों में काम में लिया जा रहा है, मत्स्य में काम में लिया जा रहा है और उसके उपरांत उससे विद्युत भी बनाई जा रही है। यानी कि हम जल से विद्युत बना सकते हैं। और जल विद्युत जो है वह बच्चों परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों के अंतर्गत उसको शामिल किया जाता है, परंतु परंपरागत है, परंतु किसके अंतर्गत आता है? नवीनीकरणीय प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत इसका स्थान है। क्योंकि पहले जो हमने वीडियो पढ़े देखे उनके अंतर्गत हमने चर्चा की थी कि जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत कोयला है, खनिज तेल है, प्राकृतिक गैस है, वह परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं, परंतु कैसे हैं? अनवीनीकरणीय हैं, उनके सीमित भंडार हैं, आकलित भंडार हैं और उनका संरक्षण नहीं किया गया तो आने वाले समय में वो क्या हो जाएंगे? समाप्त हो जाएंगे। इसकी तुलना में जल विद्युत यानी कि जल से जो जल विद्युत बनाई जाती है वह किसके अंतर्गत है? वह नवीकरणीय संसाधन में आता है, क्योंकि ये प्राकृतिक ऐसा संसाधन है जो प्रकृति ने हमें उपहार स्वरूप प्रदान किया है, अनंत है। आप पृथ्वी पर नजर दौड़ाइए, इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से घिरा है, आवृत है। तो इसके अंतर्गत हम जल को देखते हैं तो जल उसके अंतर भी अगर हम देखें तो 2.97 जो है वह नदियों में अवेलेबल है, ग्लेशियर्स में अवेलेबल है, इसी तरीके से झीलों में अवेलेबल है, जलप्रपातों में अवेलेबल है। ऐसी जगह पर ये जल उपलब्ध आपको मिल सकता है। और उसी के अंतर्गत उसी जल को हमने क्या किया है, नदियों से जो जल आ रहा है उस जल को हम क्या करते हैं, जमा करते हैं। कहाँ जमा करते हैं? बिल्कुल सही, हम बांधों में उनको क्या करते हैं, जमा कर लेते हैं। और जमा करने के उपरांत जब ऊंचाई से जल को क्या किया जाता है, गिराया जाता है। आपने कभी जलप्रपात देखा है? नहीं देखा है तो राजस्थान के अंदर प्रसिद्ध जलप्रपातों में चूलिया जलप्रपात का नाम आता है जो चंबल नदी पर अवस्थित है। इसी तरीके से प्रसिद्ध जलप्रपातों में भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपातों में शिव समुद्रम यानी कि जिसको गरसोपा जलप्रपात, Mahatma Gandhi fall, Jog fall कहा जाता है, जो शरावती नदी कर्नाटका में स्थित है। तो इतने बड़े-बड़े ऊंचे जलप्रपात भारत में मौजूद हैं, तो कहीं इन्हीं का इस्तेमाल हम परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों के रूप में कर रहे हैं और इनका इस्तेमाल करके हम ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं। नोट कीजिए, सबसे पहले बांधों में वर्षा जल, कहां से जल आ रहा है? एक तो वर्षा से, दूसरा नदी से का जल ऊंचाई से गिराने के लिए क्या किया जाता है? संग्रहित किया जाता है। उसको इकट्ठा कर लेते हैं। इकट्ठा करने के उपरांत बांध के अंदर से पाइप के द्वारा बहता जल बांध के नीचे स्थित टरबाइन, नीचे क्या होते हैं? टरबाइन, गोल गोल इस तरीके से गोल चक्के लगे रहते हैं इस तरीके से, और वह क्या करते हैं? पानी को तेजी से घुमाते हैं। और उन टरबाइन के साथ ऊपर क्या होता है? जनरेटर होता है, उसके ऊपर ट्रांसफार्मर लगा रहता है और वहाँ पावर हाउस होता है और ट्रांसफार्मर से फिर बिजली बनकर पावर हाउस से पावर की सप्लाई कर दी जाती है और वह हमारे घरों तक पहुंचती है। तो गत वीडियो में भी मैंने बात किया था कि कोयले से जो विद्युत बन रही है वो तो ताप विद्युत है और जल से जो विद्युत बनाई जा रही है उसको क्या कहते हैं? जल विद्युत कहते हैं, हाइड्रल पावर कहते हैं। आगे लिखिए, टरबाइन के ऊपर गिरता है, तो पानी ऊपर से ऊंचाई से कहाँ गिर रहा है? इस टरबाइन के ऊपर गिरता है और एक पाइप से, और ये टरबाइन क्या करता है? घूमता है और घूमते हुए ब्लेड, ये जो ब्लेड हैं ये इसके ब्लेड हैं, घूमते हुए ब्लेड, ये जो ब्लेड हैं इनके, ये घूमते हुए ब्लेड जनरेटर को विद्युत के लिए घुमाते हैं और यही क्या कहलाती है? जल विद्युत कहलाती है। दिए गए चित्र में आप देखिए, ये जल विद्युत उत्पादन की प्रक्रिया को पूरी तरीके से बता रहा है। ये चित्र आपकी पुस्तक में दिया गया है, जिसको हम डिटेल से अभी बारीकी से आप इसको ध्यान से देखिएगा किस तरीके से विद्युत। ये देखिए, ये बांध है और बांध से पानी संग्रहित होकर ये जल भंडार है। यहां से एक पाइप के माध्यम से ये जल कहाँ आ रहा है? नीचे आ रहा है। और नीचे क्या लगे हुए हैं? ये लगे हुए हैं टरबाइन, ये टरबाइन लगे हुए हैं। अब ये टरबाइन क्या है? गोल गोल घूमते हैं, क्योंकि पानी का जब बहाव उस पर लगेगा तो वह क्या है? चक्रा घूमने लगेगा। उसी चक्रे को क्या कहते हैं? टरबाइन कहते हैं। ऊपर ये क्या लगा हुआ है? यहाँ पर जनरेटर लगा हुआ है और जनरेटर के ऊपर क्या लगे होते हैं? ट्रांसफार्मर लगे होते हैं। और यहाँ से ये विद्युत की लाइनें, ये विद्युत क्या है? प्रसारित हो रही है। तो और बाकी का जल घूमने के उपरांत यहाँ से फिर छोड़ दिया जाता है, वह आगे चला जाता है और आगे फिर क्या रूप में लिया जाता है? सिंचाई के रूप में, मत्स्य के रूप में, पर्यटन के रूप में, पीने के रूप में। यानी कि बड़ा विचारणीय प्रश्न है, कई बार ये दिमाग में आता है क्या जल से विद्युत निकालने के उपरांत क्या पी सकते हैं? अरे भाई, जल को कितने ही रूपों में काम में लाया जा सकता है। इसलिए जो ये बांध हैं, बांध जो बांध बनाए जाते हैं जिन्हें डैम्स कहा जाता है, और इन पे जो योजनाएं चलाई जाती हैं उन्हें क्या कहा जाता है बच्चों? बहुउद्देशीय परियोजनाएं कहा जाता है। यानी कि मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स। उन डैम्स पे क्या चलती हैं? मल्टी पर्पस, यानी कि उनका उद्देश्य कई सारी चीजों को पूरा करना होता है। जैसे अभी हमने बात की सिंचाई के रूप में, मत्स्य के रूप में, जल पूर्ति के लिए, जल विद्युत उत्पादन के लिए, ऐसे कई ही कार्य हैं जो इस पर आधारित होते हैं। ये देखिए, इसी चित्र को डिटेल में यहाँ और प्रदर्शित किया गया है। Inside a hydro power station, hydro power station के अंदर जाएं तो कैसा दिखाई देगा, देखिए ये रिजर्वेयर हो गया जहां पानी इकट्ठा है, यहां से आया ये अंदर गया, ये इंटेक पॉइंट है जहां से पानी अंदर प्रवेश करता है। इसके उपरांत यहाँ एक कंट्रोल गेट लगा हुआ है। ये क्या है? एक कंट्रोल गेट है, यानी कि भाई पानी इतना ही आएगा जितने की जरूरत है, क्योंकि पानी को रोका भी जा सकता है, तो ये गेट से उसको क्या है, रोक बंद किया जा सकता है। इसके उपरांत एक पेन स्टॉक होता है। यहाँ ये जो लगा हुआ है ये आपका टरबाइन है, और ये टरबाइन फिर क्या है, चक्रा घूमता है। घूमने के साथ ये देखिए ये जनरेटर लगा हुआ है यहाँ पर, उसके ऊपर क्या है, ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। ट्रांसफार्मर जो बिजली को उसमें बदल देता है, जनरेट जो बिजली हुई उसको ट्रांसफॉर्म करेगा, बदलेगा, रूपांतरण करेगा, और बदल कर फिर कहाँ भेजता है, पावर हाउस में भेजता है। और पावर हाउस से वो सप्लाई कहाँ होती है, पावर लाइन के थ्रू हमारे घरों तक बिजली प्राप्त होती है। बड़ा रोचक है, क्लियर हुआ कैसे जल विद्युत बनाई जाती है। आगे देखते हैं, नोट कर लीजिए, ये विद्युत उत्पन्न करने के बाद जो जल बहता है उसका उपयोग कृषि में किया जाता है। तो है ना, बहुउद्देश्य हो गए, कई सारे उद्देश्य हो गए। यानी कि जल से विद्युत निकालने के बाद ऐसी कोई चिंता का विषय नहीं है कि उसमें ऊर्जा नहीं बची, कितने ही काम में उसको लिया जा सकता है। तो ये बिल्कुल गलत मिथ्या है लोगों में कि जल विद्युत के उपरांत अगर उससे सिंचाई की जाती है तो उससे फायदा नहीं होता है। आज के किसान सब समझदार हो गए हैं, वह इसकी बहुउद्देश्यता को जानते हैं। आज जो किसान है वह पूरी तरीके से इस तकनीक के बारे में जानते हैं और वह इसका फायदा भी ले रहे हैं। आगे देखिए, तो नोट करने की बात है कि विश्व का पहला जो जल विद्युत केंद्र, जल विद्युत उत्पन्न करने का केंद्र कहाँ पे लगाया गया था? नोट कर लीजिए, नॉर्वे। कब लगाया गया था? अठारह सौ इक्यानवे में। नॉर्वे कहाँ पर है? नॉर्वे है यूरोप में, यूरोप का देश है जो स्कैंडिनेवियन देशों में आता है। कंट्री ऑफ मिडनाइट सन भी कहा जाता है नॉर्वे को। उसके साथ के जो स्कैंडिनेवियन नॉर्वे है, स्वीडन है, डेनमार्क है, फिनलैंड है, तो नॉर्वे याद रखना, जहां पहला जल विद्युत केंद्र विश्व में लगाया गया था। भारत में कहां लगाया गया था? भारत का भी बता देते हैं, शिवा समुद्रम है, कावेरी नदी पर है, कर्नाटका में है, जहां 1902 में भारत का पहला बड़ा जो 4.5 मेगावाट विद्युत उससे उत्पन्न की जाती थी, अमेरिका और कुछ ब्रिटिश कंपनियों के योगदान से उसको भारत में स्थापित किया था। उससे पहले एक छोटा केंद्र ज़रूर लगाया गया था, अठारह की बात है, दार्जिलिंग में लगाया गया था, परंतु वो बहुत न्यूनतम, वो बहुत छोटा था, वह 130 किलोवाट की ही ऊर्जा प्रदान करता था। परंतु बड़े स्तर में जो नाम आता है वो शिवा समुद्रम, कर्नाटक, कावेरी नदी के ऊपर, अभी आगे देखेंगे उसको। ये नज़ारा जो दिखाया गया है ये नॉर्वे का ही है। नॉर्वे के अंदर जो डैम है उसकी परियोजना को दिखाया गया किस तरीके से। ये पहला नॉर्वे का जो विद्युत लगाया, जल विद्युत केंद्र लगाया गया तो उसका चित्र दिखाया गया। आगे नोट कीजिए, विश्व में जो ऊर्जा है उसका एक चौथाई भाग कहां से प्राप्त होता है? सिर्फ जल विद्युत से प्राप्त होता है। तो अपना ही इसका एक योगदान है। और आपको ये जानकारी दें कि जो जल से जो विद्युत बनाई जाती है वह बिल्कुल प्रदूषण फ्री है, उससे कोई प्रदूषण नहीं होता है। तो ये भी एक खास बात है उसकी। तो एक चौथाई, एक बटा चार हिस्सा जल विद्युत से उत्पन्न होता है। विश्व के अगर प्रमुख देशों पर नजर डाली जाए जो जल विद्युत में अपना योगदान दे रहे हैं, उसके अंतर्गत नंबर एक पे है ब्राजील। ये देखिए पहले स्थान पर ब्राजील है, दूसरे पर चीन है, फिर लाओस है। ये प्रमुख देश हैं जो भूटान है, तजाकिस्तान है, रूस है, अंगोला है, युगांडा है, इथोपिया है और टर्की है। ये प्रमुख देश हैं जो जल विद्युत में अपना योगदान दे रहे हैं। आपकी पुस्तक में क्या लिखा हुआ है? जल विद्युत के अग्रणी उत्पादक कौन से देश हैं? पराग्वे है, नॉर्वे है, ब्राजील है, चीन है। तो आप याद रखेंगे एक नंबर पे कौन है? ब्राजील, दूसरे नंबर पे चीन है और तीसरे नंबर पे लाओस है। भारत का पहला जल विद्युत केंद्र कहाँ है? कर्नाटक में कावेरी नदी के शिवा समुद्रम फॉल, यानी कि फॉल का मतलब होता है जलप्रपात, पर लगाया गया था, के पास 4.5 मेगावाट, मेगावाट होती है बिजली को उत्पादन होती है, उसकी इकाई को मेगावाट कहा जाता है। किलोवाट, फिर मेगावाट, फिर गीगावाट, अलग-अलग इस तरीके से इकाइयां होती हैं। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन स्थापित किए गए। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का मतलब होता है जल विद्युत केंद्र। कब की थी इसकी स्थापना? 1902 में की थी। कौन से देश थे? अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक्स और ब्रिटिश कंपनियों का इसमें क्या था? स्वामित्व था। ये बात कब की है? 1902 की है। तब भारत गुलाम था। और उसके उपरांत आज की बात करें तो टिहरी गढ़वाल बांध का नाम आता है, जो विश्व के बड़े जल विद्युत परियोजनाओं में टिहरी गढ़वाल बाँध का नाम लिया जाता है। करीबन 4200 मेगावाट विद्युत वहाँ से उत्पन्न की जाती है, जो उत्तराखंड में अवस्थित है। और जिसकी ऊंचाई कितनी है? 261 मीटर समुद्र तल से उसकी ऊंचाई है। यानी कि भारत का सबसे ऊँचा बाँध भी कौन सा है? टिहरी गढ़वाल बाँध है, जो कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। ये देखिए, ये चार हजार नौ सौ, चार हजार नौ सौ उन्नीस मेगावाट विद्युत उत्पन्न हो रही है। कहाँ से? ब्राजील से। और टिहरी गढ़वाल से कितनी हो रही है? 4200। टिहरी गढ़वाल बाँध से, टिहरी से कितनी हो रही है? 4200 मेगावाट विद्युत उत्पन्न हो रही है। तो बिल्कुल तुलना कर सकते हैं किस तरीके से विश्व में भारत का अपना जल विद्युत में अच्छा योगदान है। आगे देखिए, भारत में कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत केंद्र कौन-कौन से हैं? सबसे पहले नाम आता है भाखड़ा नांगल परियोजना का। बिल्कुल आप लोगों ने कई बार इसका नाम सुना होगा। कहाँ स्थित है? ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसी के नजदीक एक कृत्रिम झील भी है जो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलों में उसका नाम आता है, गोविंद सागर झील है। कहाँ स्थित है? भाखड़ा के पास। भाखड़ा जो हिमाचल प्रदेश में और नांगल एक छोटा गांव कहाँ है? ये पंजाब में स्थित। और उनके वहीं पर सतलज नदी के मुहाने पर इसको क्या है, इस बाँध को बनाया गया है, भाखड़ा नांगल, जो क्या है भारत का सबसे ऊँचा गुरुत्व बाँध है। 225.5 मीटर इसकी ऊंचाई है। इसके बाद गांधी सागर बाँध है, ये मध्य प्रदेश में स्थित है। नागार्जुन सागर बाँध है, यह आंध्र प्रदेश में है। टिहरी गढ़वाल का अभी हमने जिक्र किया था, जो भारत का सबसे ऊँचा बाँध है। ये भाखड़ा नांगल गुरुत्व बाँध है, गुरुत्व बाँध, और ये टिहरी गढ़वाल सबसे ऊँचा बाँध है, समझ गए। और फिर दामोदर घाटी परियोजना है जो 1948 में डीवीसी दामोदर वैली कॉरपोरेशन, ये भी अमेरिका के सहयोग से प्रारंभ की गई थी और यहीं से शुरुआत होती है बहुउद्देशीय परियोजनाओं की। आपको पता है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जब भाखड़ा नांगल परियोजना का उद्घाटन करने गए थे, उन्हें देखकर उन्होंने कहा था ये बाँध आधुनिक भारत के क्या है, मंदिर हैं, क्योंकि दिखने में क्या है, बहुत विशाल होते हैं। ये देखिए टिहरी गढ़वाल बाँध को दिखाया गया है, ये टिहरी गढ़वाल बाँध है। टिहरी गढ़वाल बाँध कहाँ पर है, नोट कीजिए, उत्तराखंड में। उत्तराखंड है, उत्तराखंड में अवस्थित है टिहरी गढ़वाल बाँध। कितनी ऊंचाई बताई इसकी, 261 मीटर, नोट कर लीजिए। अब ये प्रमुख बांधों को यहाँ दिखाया गया, आप ये देख सकते हैं। अगले मानचित्र पे भी नजर डालिए भारत की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं को। प्रमुख प्रमुख कौन सी है आपकी पुस्तक में सलाल प्रोजेक्ट के बारे में बताया। सलाल जल विद्युत परियोजना ये कहाँ है, जम्मू कश्मीर पर है, झेलम नदी पर है। कहाँ पर है, झेलम नदी है।
उसके बाद नीचे आ जाइए, यहाँ पर ये टिहरी गढ़वाल बाँध है, ये टिहरी गढ़वाल बाँध है, इसके बाद ये भाखड़ा नांगल बाँध है। इसी तरीके से राजस्थान में आपको नाम पता है, राणा प्रताप सागर है, कोटा बैराज है। इसी तरीके से नीचे चलेंगे तो यहाँ पर आ जाता है गांधी सागर बाँध है। ये देखिए पिछले चित्र में ये गांधी सागर बाँध है, यहाँ पर स्पष्ट दिखाया गया है, ये गांधी सागर बाँध है। ये देखिए ये है गांधी सागर बाँध है, ये मध्य प्रदेश में है। इसी तरीके से आप नर्मदा पे, नर्मदा पे कौन सा है? सरदार सरोवर बाँध, ये नर्मदा है, नर्मदा पे सरदार सरोवर बाँध, सरोवर डैम है। तो वहां पर परियोजना है। कोयाना महाराष्ट्र के अंदर है, कोयाना महाराष्ट्र के अंदर है, घट प्रवाह है। इसी तरीके से कावेरी है, यह नागार्जुन सागर है प्रमुख। हीराकुंड बांध है, इसका भी जिक्र कर देते हैं। हीराकुंड जो है ये भारत का सबसे लंबा बांध है। हीराकुंड क्या है? भारत का सबसे लंबा बांध है, सबसे लंबे फैला हुआ। और नदी का नाम है जिसपे अवस्थित है महानदी। लंबा बांध किस पे अवस्थित है? महानदी पे अवस्थित है। इसी तरीके से यहाँ पे भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर पे है फरक्का बांध है, ये भी काफी प्रसिद्ध है। दामोदर वैली परियोजना यहाँ पर डीवीसी है, ठीक है, कोसी परियोजना है। तो ये कुछ भारत के प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं हैं जिनका जल विद्युत उत्पादन में उनका खास योगदान है। आगे ये देखिए प्रमुख बांध भाखड़ा नांगल 225.5 मीटर ऊंचा है। अभी बात की हमने सबसे ऊंचा गुरुत्व बांध, सवाल आए सबसे ऊंचा गुरुत्व बांध भाखड़ा नांगल। हीराकुंड ये कहां पर है? महानदी पर है। और सबसे क्या है? लंबा बांध है हीराकुंड, कहां पर? महानदी। और लिख लीजिए कहां पर है? उड़ीसा, उड़ीसा में स्थित है। ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। सलाल कहां बताया आपको? जम्मू और कश्मीर में अवस्थित है सलाल प्रोजेक्ट। टिहरी गढ़वाल बांध है, टिहरी गढ़वाल बांध आप लिख लीजिए उत्तराखंड में। ये कहाँ है? उत्तराखंड के अंदर अवस्थित है। तो ये भारत की क्या है? प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं। आगे चलते हैं, ये है जल विद्युत के कुछ लाभ और उनकी हानियां। ज्यादातर इसके क्या हैं? लाभ ही हैं। हानियों पर भी नजर डालेंगे। हानियां क्या हो सकती हैं मैं आपको बताऊं। हानियां क्योंकि जिन स्थानों पर बांध बनाए जाते हैं ये काफी बड़े इलाके को घेरते हैं। अब वहां का जो जैव विविधता है और विशेष रूप से देखा जाए तो वहां पर जो लोग छोटे गांव वगैरह बसे होते हैं और उसके साथ जो जंगलात होते हैं वो सभी क्या है, नष्ट करने पड़ते हैं, उन्हें काटना पड़ता है और कंक्रीट का स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है। कई जगह ये देखा जाता है जैसे कि जहाँ प्राकृतिक रूप से भी ऐसे उच्चावच मौजूद हों, ऐसी स्थान मौजूद हो जहाँ पर जल की उपलब्धता और जल को इकट्ठा किया जाता है, तो बहुत बड़े इलाके में लोगों को क्या कर दिया जाता है, विस्थापित कर दिया जाता है वहाँ पर। नोट कर लीजिए।
पहले लाभ की चर्चा करते हैं। लाभ के अंतर्गत क्या है? ये प्रदूषण मुक्त है, यानी कि परंपरागत स्रोतों में अगर बात करें, एकमात्र ऐसा स्रोत है ऊर्जा का जो क्या है, प्रदूषण मुक्त। बाकी परंपरागत स्रोतों में कोई स्रोत ऐसा नजर नहीं आता जिससे प्रदूषण नहीं हो रहा। ईंधन से हो रहा है, कोयले से हो रहा है, डीजल से हो रहा है, पेट्रोल से हो रहा है, प्राकृतिक गैस से हो रहा है। क्लियर? अगला है सिंचाई और मत्स्य में बढ़ावा देता है। हमने बात की थी मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, बहुउद्देशीय परियोजनाएं, बहुत सारे उद्देश्य पूरे होते हैं, ये इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। और बहुत ही ज्यादा सस्ता है क्योंकि जल प्राकृतिक रूप से उपलब्ध है, खाली उसको बांध बनाने का खर्चा आता है, उसके बाद टरबाइन, जनरेटर, ट्रांसफार्मर और फिर विद्युत की लाइनें बिछाने के बाद ये क्या है, एक सस्ता साधन है। हानियों की चर्चा करते हैं। हानियों में पहला स्थानीय समुदाय का विस्थापन, बहुत ज्यादा लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर विस्थापित कर दिया जाता है। जैसे न्यूज़पेपर्स में आप पढ़ रहे हैं, सरदार सरोवर बांध बनाया था तो उसका आज तक मामला कोर्ट में चल रहा है, एक लंबी बात है, तो आज तक वो मामला चर्चा का विषय रहा है। तो ऐसे कई बांध जब भी बनाए जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं लोगों को वहां से विस्थापित कर दिया जाता है। हालांकि उन्हें पुनर्भरण, उसका रिहेबिलिटेशन कैंप, उनको दूसरी जगह स्थापित जरूर किया जाता है, ये सरकार का पूरा प्रयास होता है और विभिन्न स्थानों पर उनको घर मुहैया करवा दिए जाते हैं। पर साथ के साथ ये देखा जाए कि जो प्राकृतिक है, हमारा जो इकोसिस्टम है, पारितंत्र है, वो तो क्या हो जाता है, वो जरूर डिस्टर्ब हो जाता है। और वास्तविक रूप से देखा जाए तो इस पृथ्वी पर मानव ने अपने हस्तक्षेप से जैव विविधता को जरूर नुकसान पहुंचाया है, क्योंकि जो विकास कर रहा है वह उसके साथ ही क्या कर रहा है, जैव विविधता के ऊपर कदम रखते हुए वह विकास कर रहा है, पीछे उसको ढकेल रहा है। निम्न क्षेत्रों का जल प्लावन हो जाता है क्योंकि पानी इकट्ठा किया जाता है बांध में, तो जो लो लाइंग एरिया हो जाए, निचले वाले इलाके, वो पानी में क्या हो जाते हैं, जलमग्न हो जाते हैं। स्थापित करने में क्या है, खर्चीला है, और इसको एक बार जब स्थापना कर करनी पड़ती है तब बहुत पैसे की आवश्यकता होती है। उसके उपरांत तो जो विद्युत मिलती है वो तो क्या है, सस्ती मिलती है, पर डैम्स को बनाने में जो खर्चा आता है, समय लगता है, वो थोड़ा सा एक विचारणीय बात है। ये इसके फायदे भी और बताए गए हैं। रिन्यूएबल है, नवीनीकरणीय है, जनरली नो रिक्वायर फ्यूल, कोई ईंधन की आवश्यकता नहीं है, सस्ता है, पोल्यूशन फ्री है, और लगातार सक्रिय पानी बहता होना चाहिए, ये एक खास बात है। ऐसे स्थानों पर ही हो सकता है जहां पर बारहमासी नदियां हैं, पानी की उपलब्धता हो, तो वैसे क्या है जो कि गंगा ब्रह्म गंगा नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है, गंगा के सहायक नदियां हैं, जिनमें अनवरत बारह महीने पानी उपलब्ध होता है, वहीं पर क्या है, बांध बनाए जा सकते हैं। वर्षा आधारित वहां बांध नहीं, सक्सेस नहीं होते हैं।
और इसी तरीके से परितंत्र को, इकोसिस्टम को क्या कर देते हैं, डिस्टर्ब कर देते हैं। तो ये इसकी कुछ हानियाँ थी, लोगों को एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित करना पड़ता है, इसके बारे में हमने चर्चा की। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।